हेलो दोस्तों, Dekho Sikho with v.k singh में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज के इस वीडियो में मैंने आपसे पहले ही वादा किया था कि मैं आपको वही चैप्टर के प्रागैतिहासिक काल हो गए, सिंधु घाटी सभ्यता हो गया, बहुत सारे जो आपके क्वेश्चन इतिहास से, भूगोल से और कंप्यूटर से, विज्ञान से जो आपके क्वेश्चन पूछे जाते हैं, बहुत ही टफ लेवल के जो पूछे जाते हैं, उनको मैं इस वीडियो में दस दस क्वेश्चन करके कवर करूंगा, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ये क्विज की तरह होगा, वही प्रश्न मैं लेके आऊँ जहाँ पे बहुत सारे गलतियां होती हैं, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला नंबर क्वेश्चन कमेंट बॉक्स में आंसर देते रहिएगा और मिला लीजिएगा कि सही आंसर इसका क्या होगा, ठीक है। तो चलिए सबसे पहला नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। तो देखिए सबसे पहला नंबर जो क्वेश्चन है इसमें से आपको बताना क्या है, ये प्रागैतिहासिक काल से दस प्रश्न है, ठीक है। फिर उसका सिंधु घाटी सभ्यता लेके आएंगे, ऐसे ही आपके सारे चैप्टर क्लियर कराएंगे, ठीक है। जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो आपके पूछे जाते हैं और लोग नहीं कर पाते हैं, वैसे ही क्वेश्चन आपके लिए लेके आए हैं। निम्न में से किस स्थल से नवपाषाण काल, यहाँ पे कल हो गया है, काल है, ठीक है, काल के साथ साथ ताम्र तथा लौहकालीन संस्कृति के अवशेष मिले हैं, वो आपको बताना है। जल्दी इस कमेंट बॉक्स में आंसर कीजिए कि एबीसीडी में से सही आंसर क्या होगा। बोल रहा है कि किस स्थल से, किस स्थान से नवपाषाण काल के साथ साथ ताम्र और लौह दोनों जो कालीन है उसकी संस्कृति के अवशेष प्राप्त हुए हैं, किस, कहाँ से, किस स्थल से। कमेंट बॉक्स में आंसर कीजिए एबीसीडी में से। बहुत सारे लोग यहाँ पे प्रश्न सही नहीं कर पाएंगे, अगर आप डीपली पढ़ेंगे तभी ये सब क्वेश्चन आप सही कर पाएंगे, ठीक है। तो आंसर कीजिए, फिर मैं बताऊंगा इसका सही आंसर क्या होगा। तो नौ पाषाण काल के साथ साथ ताम्र और लौहकालीन संस्कृति के अवशेष जो मिले हैं वो मिले हैं, सी इसका आंसर होगा, कोल्डिहवा। कोल्डिहवा जिन लोगों ने सही किया है वो लोग बिल्कुल राइट हैं, बिल्कुल सही है, कोल्डिहवा से मिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, उसका आंसर दीजिएगा कमेंट बॉक्स में, फिर मिलाइएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, दूसरा नंबर क्वेश्चन, सर्वप्रथम धान की खेती किए जाने का प्रमाण निम्न में से किस स्थल पर मिलता है, मतलब किस स्थल पर मिला है कि प्रमाण जो मिला है कि धान की खेती होती थी पहले, ठीक है, तो वो आपको बताना है। प्रागैतिहासिक काल से ये क्वेश्चन आपके मैं पूछ रहा हूं, ठीक है। तो जल्दी से कमेंट बॉक्स में आंसर कीजिए, एबीसीडी में से सही आंसर क्या होगा। तो जिन लोगों ने फिर कोल्डिहवा आंसर किया है बिल्कुल राइट है, बिल्कुल सही है, कोल्डिहवा ही सही आंसर होगा, बी। बी जिन लोगों ने सही किया है बिल्कुल राइट है, बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, तीन नंबर क्वेश्चन। तीसरा जो क्वेश्चन है यहाँ पर पूछा है, निम्न में से कब पशुओं का पालना आरंभ हुआ, प्रारंभ कब हुआ है आपका पशुओं का पालना, किस काल में ये युग बोला गया है, तो काल को ही युग बोलते हैं, आप जानते होंगे, पूरा पाषाण, मध्य युग या नव युग या उपरोक्त सभी।
तो आशा करते हैं सभी लोगों ने कमेंट बॉक्स सही आंसर कर दिया। इसका आंसर होगा सी, नौ पाषाण युग या नौ पाषाण काल भी बोल सकते हैं, ठीक है। इसका आंसर सी होगा, ठीक है। नौ पाषाण में पशुओं का पालना प्रारंभ हुआ है। पशुओं का पालना तो बहुत पहले से चल रहा है, लेकिन जो भी हमको हिस्ट्री में पढ़ाया जा रहा है वही उसी को हमको फॉलो करना है, उसी पे आंसर आपके जज किए जाएंगे। इसका आंसर सी होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास आ चुका है। यहाँ पर आपको बताना है महापाषाण का निम्न में से क्या अर्थ था। महापाषाण का निम्न में से क्या अर्थ था वो आपको बताना है। जल्दी से कमेंट बॉक्स में आंसर कीजिए, एबीसीडी में से सही आंसर क्या होगा फिर मैं आपको बताऊंगा, मिला लीजिएगा। तो आशा करते हैं सभी लोगों ने कमेंट बॉक्स में सही आंसर कर दिया होगा। देखिए महापाषाण जो होता है वो बोला जाता था समाधियों पर लगे पत्थर, बड़े पत्थर जो होते थे उनको। तो ए जिन लोगों ने सही किया है बिल्कुल राइट है, बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन का भी आंसर कीजिएगा, बहुत ही आसान क्वेश्चन है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आ चुका है हमारे पास, निम्न में से किन कारणों से पूरा पाषाण काल नाम पड़ा। किन कारणों से पूरा पाषाण काल नाम पड़ा वो आपको बताना है। एबीसीडी में से आंसर दीजिए। तो आशा करते हैं सभी लोगों ने कमेंट बॉक्स सही आंसर कर दिया होगा। इसका भी आंसर ए हो जाएगा, पत्थरों के उपकरण के कारण। इसका आंसर ए हो जाएगा, ठीक है। जिन लोगों ने ए सही किया है बिल्कुल राइट है, बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। देखिए नेक्स्ट जो क्वेश्चन है यहाँ पर आपको बताना है पूरा पाषाण काल में धार्मिक विश्वास निम्न में से क्या था। क्या धार्मिक विश्वास था वो आपको बताना है, ठीक है। तो कमेंट बॉक्स में आंसर कीजिए, ऑप्शन के हिसाब से आपको बताना है। तो आशा करते हैं सभी लोगों ने कमेंट बॉक्स सही आंसर कर दिया और इसका आंसर हो जाएगा सी, प्राकृतिक शक्तियों से डरता था। यानी क्या होता था ना कि जैसे बिजली उजली कड़कती थी तो उससे डरते थे लोग, ठीक है। इसका आंसर सी हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। देखिए नेक्स्ट जो क्वेश्चन है यहाँ पर आपको बताना है नवपाषाण युग में मानव के स्थायी जीवन का कारण था। स्थायी जीवन का कारण क्या था नवपाषाण युग में? एबीसीडी में से आंसर कीजिए। देखिए स्थायी जीवन का जो कारण बोल सकते हैं वो है कृषि का विकास। अब कृषि करेंगे तो जमीन पर रहेंगे, जमीन एक जगह रहेंगे, ठीक है। इसका आंसर बी हो जाएगा। लेकिन यहाँ पे ये क्वेश्चन सही पूछा है, जीवाश्म निम्न में से क्या था। जीवाश्म जो है वो क्या, किसको बोल सकते हैं, क्या था? कमेंट बॉक्स में आंसर कीजिए।
तो आशा करते हैं सभी लोगों ने कमेंट बॉक्स सही आंसर कर दिया। इसका आंसर डी होगा, लाखों वर्षों पूर्व। जो भी चीज़ें जीवाश्म में आज मिलती हैं हमको, अस्थि हो या कुछ भी, ये सभी चीज़ें दबी जो लाखों वर्ष पहले पत्थरों के बीच में ज़मीन के नीचे ये सब जो दबी पाई जाती हैं उनको बोलते हैं, ठीक है। और जीवाश्म ईंधन मतलब कि ये जो पेट्रोल, मिट्टी का तेल, गैस, ये सब जो निकलता है, ये सभी चीज़ें, ये सभी आपके पहले जो आपदाओं में या जैसे भी पृथ्वी के जो भी आपके चेंजेस हुए हैं उसके कारण जो मर गए हैं, दब गए हैं लोग, वहीं से वहाँ से बनता है। पेड़ों के सड़ने गड़ने से भी बनता है, ठीक है, जीवों के। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है यहाँ पर हमको बताना है, मातृदेवी की प्रतिमाएं निम्न में से बनी। मातृदेवी की प्रतिमाएं निम्न में से किस चीज से बनी, कहाँ पर बनी है? तो उस समय जो है प्रतिमाएं मिलती थी मिट्टी की, सी इसका आंसर होगा, ठीक है, आज भी मिट्टी की है, सी इसका आंसर होगा, ठीक है। नेक्स्ट और प्रागैतिहासिक काल का लास्ट जो क्वेश्चन है, इतिहास का जो लास्ट क्वेश्चन है प्रागैतिहासिक का है, ठीक है, सिंधु का भी और भी आगे हम लेके आएंगे एक एक चैप्टर वाइज दस दस क्वेश्चन बीस बीस क्वेश्चन करके, ठीक है। तो ये लास्ट जो क्वेश्चन है इसका आंसर सभी लोग देंगे। निम्न में से किस युग में पहिए का आविष्कार हुआ है? बहुत ही आसान है, कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। किस युग में पहिए का आविष्कार हुआ है? तो आशा करते हैं सभी लोगों ने कमेंट बॉक्स में सही आंसर कर दिया होगा। इसका आंसर सी हो जाएगा, नौ पाषाण युग, ठीक है, सी जिन लोगों ने राइट किया है बिल्कुल सही है। तो देखिए दोस्तों, ये था प्रागैतिहासिक काल से क्वेश्चन, 10 क्वेश्चन जो आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं और बहुत सारे लोग यहाँ पे नहीं कर पाते हैं, ठीक है। तो आशा करते हैं कि आपको ये हमारा प्रयास, हमारा ये VDO आपको पसंद आएगा। तो अधिक से अधिक VDO को लाइक करें, शेयर करें, साथ ही साथ कमेंट बॉक्स में ये भी बताएं कि आपके 10 क्वेश्चन से कितने सारे क्वेश्चन आपके सही हुए हैं। और अगर आपने Dekho Sikho with v.k को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे रेड कलर का बटन है सब्सक्राइब और बगल में बेल आइकन है, दोनों को प्रेस कर लें, जिससे आने वाले सभी वीडियोस के अपडेट आपको मिलते रहें। जाते हैं इस VDO को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट VDO में, धन्यवाद।